टीवी की दुनिया में कई बार अभिनेत्रियों को कम उम्र में ही मा का किरदार निभाना पड़ता है चाहिशिवांगी जोशी हो या फिर हीना खान इन एक्टरस ने बहुत कम उम्र में ही परदे पर मा का किरदार अदा किया था इससे इतर टिवी की कुछ अभनेत्रियां ऐसी भी हैं जो परदे पर हमुम्र के एक्टर की मा बनी थी इस लिस्ट में श्वेता तिवारी से लेकर हिना खान और एमित रिवेदी का नाम शामिल है इतना ही नहीं कुछ एक्टरस तो काम करते करते अपने ओन स्क्रिन बेटे को ही तिल दे बैटी थी तो चलिए आज जानते हैं उन अभनेत्रों के बारे में टीवे की मशूर एक्टरस श्वेता तिवारी ने सीरियल कसोटे जिन्दगी की में करनवीर बुहरा की मा का रोल अदा किया था जो कि उनसे उम्र में महद दो साल ही चोटे हैं हाला कि श्वेता तिवारी अभी भी उन्हें अपना बेटा ही कहती हैं पारुल चोहान टीवे एक्टरस पारुल चोहान सीरियल ये जिस्टा क्या कहलाता में महसिन खान की मा के रोल में नजर आ η थी एक्टर उनसे केवल चार साल चोटे हैं इस बात को लेकर एक्टरस ने अपने इंटर्विव में कहा था कि उस रोल को अदा करना उनके लिए थोड़ा अजीव है एमे तरवेदी एन दुनों ये जिश्टा क्या कहलाता में मंचरी का किरदार निभा रही है वह असल जिंदगी में अपने से एक साल चोटे हर्शर चोपडा की मा के रोल में दिखाई दे रही हैं तीवी के मशूर एक्टरस कीश्वर मेरचन सीरिल प्यार की एक कहानी में अपने से चंद साल चोटी शुयस रोय की मम्मी बने थी दोनों सेट पर ही एक दूसरे को दिल दे बैठे थे शुभावी चोग से एक्टरस शुभावी चोग से इन दिनों सीरिल बड़े अच्छे लगते हैं टू में नजर आ रही हैं सीरिल कसूती जिन्दगी की टू में वहपार्च सम्थान की मा बनी थी जो उन से केवल तीन साल ही चोटे हैं हिना खान हिना खान ने अपने अंदाज से लोगों का दिल जितने में कोई कसर नहीं छोड़ी हिना खान ने बहुत कम उमर में मम्मी का किरदार निभाया उन्होंने मात्र दो साथ छोटे रुवन महरा की मम्मी की भूमिकादा की थी सीमा राथोर ने अपनी एक्ट्रू से लोगों को हसाने का कोई मोका नहीं छोड़ा है सीमा राथोर भाबी जी घर पर है में तिवारी जी की मा बनी है हिरान करने वाली बात तो ये है कि एक्ट्रिस रोताश गोड उनसे उम्र में 15 साल बड़े है